दोस्तों, आप अपने घर में अगर bathroom बनाने जा रहे हैं तो फिर ये वीडियो आप ज़रूर ध्यान से देखिएगा, क्योंकि दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर आप एक Combined toilet और bathroom बनाने जा रहे हैं तो आपको क्या-क्या बातों का ध्यान रखना होता है, उसका साइज़ कितना देना होता है। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि आजकल ज़्यादातर घरों में देखा जाता है कि लोग toilet और bathroom जो बनाते हैं वो combine बनाते हैं, चाहे वो रूम में अटैच कर दें अपना toilet bathroom को रूम से अटैच बना लेते हैं, या फिर हॉल में यानी कि कॉमन एरिया पे प्लेस पे देते हैं, चाहे और भी किसी कोने में बना ले किसी भी जगह में घर के। तो ज़्यादातर लोग क्या करते हैं, सोचते हैं कि अलग-अलग बनाने से अच्छा है कि combine मतलब bathroom उसमें और जो हमारा toilet है दोनों एक साथ दे दिया जाए। तो उससे फ़ायदा ये होता है कि वो कम जगह में आपका एक bathroom combine bathroom और toilet बन के तैयार हो जाता है, और जो जगह बचता है वो आप उस जगह को अपने किचन का जगह में यूज कर सकते हैं, किचन बड़ा कर सकते हैं, आप अपना बेडरूम बड़ा कर सकते हैं, अपना हॉल बड़ा कर सकते हैं। तो उससे ये फ़ायदा होता है कि हमारा स्पेस बचता है। तो जो combined toilet और bathroom की जगह यानी स्पेस की बात करेंगे कि मतलब हमें इसमें कितना बड़ा, हमें एक toilet और bathroom जो combine बना रहे हैं वो कितना बड़ा होना चाहिए और उसमें हमें क्या-क्या ध्यान रखना चाहिए।
सबसे पहले मैं बता दूं तो देखिए, अगर आप एक स्टैंडर्ड
साइज़ की बात करेंगे कि मतलब ये देखिए कोई भी चीज़ बनाने के लिए क्या होता है, बिल्डिंग बाय लॉ जो होता है वो अपना एक स्टैंडर्ड साइज़ दिया हुआ है कि कितना बड़ा कौन सा चीज़ बनाया जाए, मतलब छोटा से छोटा आप साइज़ उसका क्या रख सकते हैं जिसमें आपको उससे दिक्कत नहीं होगा, आपका toilet और bathroom बनाने में कोई किसी तरीके का परेशानी नहीं होगा। तो देखिए इस वीडियो में मैं आपको यही यहीं पे डिटेल में अभी बताने वाला हूँ कि आपको कम से कम कितना जगह में जो आपका toilet और bathroom है वो बनेगा, इसकी चौड़ाई कितनी रखनी है। तो जो मिनिमम स्पेस चाहिए इस combined toilet और bathroom को बनाने के लिए वो कम से कम आपका अगर टोटल एरिया की बात की जाए तो 30 स्क्वायर फीट होना चाहिए। 30 स्क्वायर फीट से वो कम नहीं होना चाहिए, ठीक है। अब ये जो मैं बता रहा हूँ ये बिल्डिंग पैरामीटर के हिसाब से बता रहा हूँ, ऐसा नहीं है कि मैं कुछ भी उठा के आपको बोल दे रहा हूँ, क्योंकि स्टैंडर्ड तरीके से आप चलिएगा तो घर काफ़ी अच्छा बनता है और स्पेसियस बनता है, तब जाके आगे चल के फ्यूचर में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो 30 स्क्वायर फीट होना चाहिए एक bathroom का टोटल, अगर आप बना रहे हैं combined toilet और bathroom तो 30 स्क्वायर फीट से कम नहीं होना चाहिए। तो 30 स्क्वायर फीट का अगर इसका लंबाई चौड़ाई मतलब आप समझ गए कि टोटल एरिया, लेकिन अब बात आ जाती है कि इसकी लंबाई और चौड़ाई क्या देनी है। तो इसका देखिए जो चौड़ाई रहेगा, ठीक है, bathroom का, वो कम से कम 4 फीट का होना चाहिए, उससे कम नहीं होना चाहिए, ठीक है। और इसकी जो लंबाई है वो लंबाई आपको 7.5 फीट रखनी है, 7.5 फीट से कम नहीं होना चाहिए, ठीक है। अगर combined toilet bathroom बना रहे हैं तो 7.5 फीट आप उसका लंबाई दे और 4 फीट चौड़ाई दे, इससे आपको कम नहीं करनी है। तो चार इंटू साढ़े सात आप करते हैं तो लगभग 30 स्क्वायर फीट आपका आ जाता है।
अब बहुत लोग मैं देखा हूँ कहते हैं कि 30 स्क्वायर फीट यानी कि 4 फीट का जो टॉयलेट होता है ये बहुत छोटा होता है। तो देखिए अगर आपके पास जगह है तो आप उसको बढ़ा सकते हैं, 4 से साढ़े चार फीट 5 फीट तक कर सकते हैं। और अगर आपकी लंबाई में भी जगह है तो साढ़े सात फीट के जगह आप 8 फीट 9 फीट का वहाँ पे टॉयलेट बनवा सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन मेरे हिसाब से जो मैं बताया हूँ कि अगर आप 4 फीट चौड़ाई रखते हैं और साढ़े सात फीट उसका लंबाई रखते हैं तो देखिए जो हम लोग इंडियन सीट लगा ले या वेस्टर्न सीट लगा ले तो कितना आपका स्पेस लेता है, ज़्यादा से ज़्यादा 2 से 2.5 फीट आपका वो जगह लेगा। तो अगर 2.5 फीट भी आप उसका एरिया निकाल देंगे तो भी आपको उससे आगे कितना 4 से साढ़े चार फीट जगह बच जाएगा कम से कम। तो 4 से साढ़े चार फीट का जो जगह होता है उसमें आप आराम से वॉशरूम में यूज कर सकते हैं, वहाँ कोई दिक्कत नहीं होगा। आप छोटा सा वहाँ पे एक सिंक भी लगा सकते हैं। बहुत लोग सोचते हैं कि यार टॉयलेट bathroom का उतना बड़ा मुझे कोई ये नहीं है कि मैं उसमें ज़्यादा जगह लगाऊं। वो क्या कहते हैं क्या कि 6 फीट में बना लेता हूँ, 7 फीट में बना लेता हूँ, उसका लंबाई क्या ज़रूरत है साढ़े सात फीट और 8 फीट देने का। तो देखिए ये आगे चल के आपको बहुत दिक्कत होती है। और जो बिल्डिंग बाईलॉज और बिल्डिंग स्पेस पैरामीटर भी यही कहता है कि एक combined toilet और bathroom की जो लंबाई होनी चाहिए वो कम से कम साढ़े सात फीट से कम नहीं होनी चाहिए।
वही मान लीजिए कि अगर आप चौड़ाई क्या कर रहे हैं कि चार फीट की जगह आप साढ़े चार या पाँच फीट कर दे रहे हैं, तो उस केस में थोड़ा सा bathroom आपका क्या होता है कि स्पेसियस दिखता है। तो थोड़ा सा जो है आप उसके लंबाई को छः इंच कम कर दीजिए, साढ़े सात की जगह आप सात फीट रख लीजिए, लेकिन उससे आपको ज़्यादा कम नहीं करना है, यानी सात फीट से आपको ज़्यादा नहीं कम करना है। और अगर इन केस अगर आपका चौड़ाई चार फीट ही है तो फिर आपको तो साढ़े सात फीट लंबाई लेना ही है, उससे आपको कम नहीं करना है।
अब बात करें कि इसके हाइट के बारे में, तो देखिए बहुत जगह देखा जाता है कि लोग क्या करते हैं कि वो सोचते हैं कि bathroom क्या हमें जो ज़्यादा ऊंचाई करके क्या फ़ायदा है, हमें सात फीट हमारा अगर हाइट रहता है तो उसमें काफ़ी है। उसके ऊपर वो क्या करते हैं 2 से ढाई फीट का स्टोर बना लेते हैं कि चलो इसके ऊपर क्या है कि स्टोर में हम यूज कर लेते हैं, मेरा जो एक्स्ट्रा सामान है उसमें चला जाएगा। लेकिन दोस्तों यहाँ बहुत बड़ा मिस्टेक होता है। अगर आप सात फीट तक ऊंचाई अगर करते हैं तो उसमें आगे चल के बहुत प्रॉब्लम होती है। जो बहुत सारा bathroom में जैसे फिटिंग होता है, गीजर हो गया आपका, शावर हो गया, तो गीजर का जो हाइट होता है वो लगभग आपका आठ फीट पे लगना चाहिए, शावर जो है वो सात फीट पे लगना चाहिए, साढ़े छः से सात फीट पे। तो सात फीट पे आपका छत ही रहेगा तो गीजर आप कैसे वहाँ पे फिट कर पाइएगा, ठीक है। ऐसे ही जो बल्ब होता है, बल्ब अगर उतना नीचे लगेगा तो अगर शावर उसके सामने उसी हाइट पर लगेगा तो बल्ब में पानी जा सकता है। फिर एयर सर्कुलेशन जो स्पेस होता कम होता है तो एयर सर्कुलेशन नहीं बन पाता है अच्छे से, तो बहुत ज़्यादा स्मेल आता है bathroom से। तो ये सब बहुत तरीके का प्रॉब्लम आता है। आग, अगला वीडियो मैं इसी पे लाने वाला हूँ कि bathroom का एक स्टैंडर्ड हाइट क्या रखना चाहिए। अगर आप सात फीट तक हाइट देते हैं तो आपको क्या प्रॉब्लम होगी। तो दोस्तों अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा और अगला वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए। धन्यवाद।